Hello everyone, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं fonebook ipo के बारे में। इस वीडियो को हम चार पॉइंट में कवर करेंगे। फर्स्ट में हम IPO की डेट्स एंड Details को देखेंगे, सेकंड में हम कंपनी के फाइनेंस को देखेंगे, थर्ड में हम कंपनी के GMP को देखेंगे एंड फोर्थ में हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखिएगा ताकि आप सही से डिसीजन ले सके कि क्या आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो आज ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी इसी तरह की वीडियो से अपडेटेड रह सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले चलते हैं IPO की डेट्स एंड Details पर। ये IPO जो ओपन होने वाला है वो होने वाला है 24 जनवरी 2024 को एंड क्लोज होगा 29 जनवरी 2024 को, यानी कि ये IPO 24 जनवरी से 29 जनवरी के बीच में ओपन रहने वाला है। इसकी इंटीमेशन कि आपको IPO अलॉट हुआ है या नहीं, इसकी इंटीमेशन आपको 30 जनवरी 2024 तक मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपको IPO अलॉट नहीं होता है तो उसका जो अमाउंट है वो आपको रिफंड हो जाएगा 31 जनवरी 2024 तक। अब ये शेयर मार्केट में कब लिस्टेड होंगे उसकी डेट है 1 फरवरी 2024, यानी कि 1 फरवरी 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। इसके अलावा जो कंपनी ने इसका प्राइस बैंड रखा है वो रखा है sixty six to seventy rupees पर शेयर का, जिसमें से जो सेवेंटी रुपीज़ है वो आपकी इश्यू प्राइस होने वाली है। एक लोट में 2000 शेयर होने वाले हैं। इसका जो टोटल इश्यू साइज़ है वो है twenty point thirty seven crore का और ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेश इश्यू है। इसके अलावा जो शेयर होल्डिंग है इसके आप लिस्टिंग देख लेते हैं कि इसकी लिस्टिंग होने वाली है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर और ये एक तरह का क्या है, SME शेयर है। इसकी जो शेयर होल्डिंग प्री इशू है वो है seventy three lakh fifty thousand की। शेयर होल्डिंग पोस्ट इशू हो जाएगी इसकी one crore two lakh sixty thousand की। अगर आप रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करते हैं तो आप मिनिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं एंड मैक्सिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होगा वन लाख फोर्टी थाउजेंड का। अगर आप एच एन आई कैटेगरी से अप्लाई करते हैं तो मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होगा टू लाख एटी थाउजेंड का। इसकी जो प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग है वो प्री इशू है हंड्रेड परसेंट की, पोस्ट इशू हो जाएगी इसकी seventy one point six four percent की। IPO के रिजर्वेशन के लिए देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज कितना IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। क्यूआईबी के लिए रखा गया है फिफ्टीन परसेंट का IPO का रिजर्वेशन, रियल कैटेगरी के लिए रखा गया है थर्टी फाइव परसेंट का IPO का रिजर्वेशन, एचएनआई कैटेगरी के लिए रखा गया है फिफ्टीन परसेंट का IPO का रिजर्वेशन। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंस की। हमारे पास तीन साल का डाटा है 2021, 2022 एंड 2023 का। इसमें हमारे पास assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowings दी हुई है। ये जो अमाउंट दे रखे हैं हमें किस में दे रखे हैं, इन लेक्स में दे रखे हैं। तो 2021 में जो एसेट्स थी वो थी seventy one Point zero eight lakhs की, जो 2022 में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई, वो हो गई two thousand one hundred ten point seventy lakhs की। 2023 में ये और भी ज़्यादा हो गई, जो हो गई इसका अमाउंट हो गया three thousand eight sixty one point zero five lakhs की। तो यानी कि जो एसेट्स है वो लगातार क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रही है, तो ये हमारे लिए अभी एक तरह का प्लस पॉइंट चल रहा है। रेवेन्यू हमारे पास देखें तो जो 2021 में थी वो थी 9.92 लैक्स की। 2022 में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ किया है, जिसका अमाउंट हो गया nine thousand ninety two point thirty three lakhs की। 2023 में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा एक्सीड किया है, जिसका अमाउंट हो चुका है nineteen thousand six twenty six point zero nine lakhs का। तो प्रॉफिट बहुत ही अच्छे से इंक्रीज, जो रेवेन्यू है वो अच्छे से इंक्रीज हुआ है, तो ये भी हमारे लिए एक तरह का क्या है, प्लस पॉइंट चल रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो two point three six minus negative में था 2021 में, पर इन्होंने थोड़ा अच्छा काम किया तो उन्होंने उस नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट किया, जो 2022 में हो गया twelve point seventy nine lakhs का प्रॉफिट। फिर 2023 में इन्होंने और भी अच्छा काम किया तो इनका जो प्रॉफिट रह गया हो गया वो हो गया one fifty nine point eight six lakhs का। तो प्रॉफिट अगर हम देखें लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, तो ये भी हमारे लिए क्या चल रहा है, प्लस पॉइंट चल रहा है। नेटवर्थ की बात करते हैं, नेटवर्थ हमारे पास 2021 में थी twelve point thirty eight lakhs की, जो 2022 में sixty point two twenty three lakhs की हो गई। फिर 2023 में बढ़कर ये दो सौ दस पॉइंट ट्वेंटी छब्बीस लैक्स की हो गई। तो यानी कि जो नेटवर्थ है वो भी हमारी क्या है, लगातार इंक्रीज हो रही है, तो ये भी हमारे लिए एक तरह का प्लस पॉइंट चल रहा है। रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें 2021 में नेगेटिव में चल रहे थे 2.36 से, 22 में उन्होंने वर्क किया अच्छा, तो उन्होंने ten point forty three six forty three lakhs की रिजर्व एंड सरप्लस हो गए। 2023 में उन्होंने और भी अच्छा किया तो one hundred seventy point two nine lakhs के इसके रिजर्व एंड सरप्लस हो गए। तो ये भी लगातार क्या हो रहा है हमारा, इंक्रीज हो रही है, तो ये भी हमारे लिए एक तरह का प्लस पॉइंट चल रहा है। टोटल बोरिंग्स हमारे पास 2021 में नहीं दे रखा है डाटा उसका। 2022 में हमारे पास टोटल बोरिंग्स थी five eighty four point two six lakhs थी और 2023 में बढ़कर ये five one thousand five fifty eight point two two lakhs की होगी। तो टोटल बोरिंग्स क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो हमारे लिए अगर ये बढ़ती है तो नेगेटिव पॉइंट चलता है। इसके अलावा अगर हम देखें जो इसकी रेवेन्यू कितने परसेंट से इंक्रीज हुई है 2023 में इन कंपेरिजन टू 2022, तो वो ये 115.85% से इसका रेवेन्यू बढ़ा है 2023 में कंपेरिजन टू 2022 में। और अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो इसका जो रेवेन्यू बढ़ा है वो बढ़ा है one thousand one hundred forty nine point eight eight percent से इन 2023 कंपैरिजन टू 2022। तो ये हमारे लिए एक तरह का क्या प्लस पॉइंट है, क्योंकि इनमें काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी हुई है 2023 में कंपेरिजन टू 2022 में। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 71.82 करोड़ की। इसमें आर ओ ई दे रखा है 118.20% का, आर ओ ई सी दे रखा है thirty four point five five percent का, आर ओ एन डब्ल्यू दे रखा है यानी रिटर्न ऑन नेटवर्थ दे रखा है seventy six point one five percent का। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, अगर R O E, R O C E, R O N W अगर पंद्रह से ज़्यादा है तो हमारे लिए क्या है, ये प्लस पॉइंट है, अदरवाइज हमारे लिए हम इसको नेगेटिव में मान के चलते हैं। तो आर ओ ई हमारे पास, R O C and return on net worth, ये सारे हमारे पास क्या है, पंद्रह से ज़्यादा है, तो ये सब हमारे लिए अभी प्लस पॉइंट ही चल रहा है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जैसा मैं कहती हूँ, अगर एक से कम होता है तो हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट होता है, अदरवाइज हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट होता है। यहाँ पे जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो दे रखा है वो दे रखा है फाइव पॉइंट जीरो थ्री, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा है, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि ये हद से ज़्यादा ही नेगेटिव, मतलब फाइव पॉइंट जीरो थ्री बहुत ही ज़्यादा, मतलब कंपनी कुछ ज़्यादा ही डेप्ट में चल रही है, डेप्ट में है, तो इसलिए हमारे लिए बहुत नेगेटिव पॉइंट है। जब हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं फर्स्ट डे पर ही, तो ये पॉइंट हमारे लिए बहुत काम आएगा आगे जाके, तो इस पॉइंट को ज़रूर हम कंसीडर करेंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखते रहिएगा, ताकि आप भी एक सही डिसीजन ले सके कि क्या आपको इसको फर्स्ट डे पे ही अप्लाई कर देना चाहिए या नहीं। इसके अलावा हमारे पास जो पीबी दे रखा है वो दे रखा है वन पॉइंट सिक्स सिक्स का, E P S pre I P O है, है टू पॉइंट वन सेवन का, पोस्ट IPO one point five six का है, पी हमारे पास प्री IPO thirty two point one eight का है, पोस्ट IPO हो जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट नाइन थ्री का। ईपीएस अगर हम देखें तो ज़्यादा अच्छे नहीं है, पर मेन चीज़ है कि ये पॉजिटिव में है तो ये ठीक है, अगर नेगेटिव में होता तो बिल्कुल ही नेगेटिव होता हमारे लिए, पॉजिटिव मतलब नेगेटिव पॉइंट होता, पर यहाँ पे ज़्यादा अच्छे तो नहीं है, पर ठीक है पॉजिटिव में है तो इसको भी हम प्लस पॉइंट में ले लेते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। हमारे पास 18 जनवरी 2024 को जो GMP दिखा रहा था वो रुपीज़ फिफ्टी था, यानी कि इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज बात करें तो seventy one point four three percent का हमारे पास GMP है। इसके अलावा उन्नीस जनवरी को हमारे पास जो GMP था वो फिफ्टी रुपीज़ ही चल रहा था, यानी कि सेम ही चल रहा था fifty seventy one point four three percent का। अगर हम प्रॉफिट की बात करें कि भाई अगर हम इस IPO में अप्लाई करते हैं और हमें कितने तक का प्रॉफिट हो सकता है, अभी फिलहाल की आज की डेट जिस समय मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उस समय अगर हम प्रॉफिट की बात करें कि भाई अगर इस IPO में हमें प्रॉफिट होता है GMP के अकॉर्डिंग, तो हमें जैसे कि एक लाख चालीस हज़ार का इसका IPO का है अमाउंट है, उसमें अगर हम seventy one point four three percent करते हैं तो हमें एक लाख के आसपास का भी प्रॉफिट हो सकता है। पर जो GMP होता है वो डे टू डे इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है, तो हो सकता है कि जब तक ये IPO लिस्टेड हो, जैसे कि उनतीस तारीख को ये IPO क्लोज होगा, तो हो सकता है कि तब तक इसके GMP में बहुत ही ज़्यादा बढ़ोतरी आ जाए या फिर बहुत ही ज़्यादा कम हो जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, जैसे कि उनतीस तारीख को ये IPO क्लोज होगा तो मैं आपके लिए अट्ठाईस तारीख को ही एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी, जिसमें हम अपडेटेड GMP की एंड Subscription Status की बात करेंगे। फिर हम फाइनल डिसीजन लेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो जो फर्स्ट डे पे ही इस IPO में अप्लाई नहीं कर रहे हैं तो ये वीडियो उनके लिए काम आएगी, क्योंकि और जो फर्स्ट डे पे भी अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये काम आ सकती है, क्योंकि आप अगर फर्स्ट डे पे अप्लाई करते हैं तो उस IPO को आप कैंसिल भी कर सकते हैं। तो आ, उन, तो ये वीडियो आप देखिए, फिर हम फाइनल डिसीजन लेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो उसके लिए आप हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ताकि आप जो मैं आगे वीडियो डालूंगी उन वीडियो से अपडेटेड रह सकें और सही से सही IPO में अप्लाई करने का डिसीजन ले सकें।
चलिए अब हम एनालाइज करते हैं कि क्या हमें इस IPO में फर्स्ट डे पर ही अप्लाई कर देना चाहिए या नहीं। जैसे कि हमने इसके फाइनेंस देखे, फाइनेंस ओवरऑल गुड थे, बहुत अच्छे थे इनकी 2023 में और 2022 में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। पर इसमें जो एक नेगेटिव पॉइंट था वो था डेप्ट टू इक्विटी रेशियो। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हमारे पास जो बता रहा है वो बता रहा है नेगेटिव, मतलब फाइव, फाइव पॉइंट समथिंग था, यानी कि ये एक से बहुत ही ज़्यादा था। तो ये हमारे लिए क्या है, एक तरह का भी नेगेटिव पॉइंट चल रहा है क्योंकि डेप्ट टू इक्विटी रेशियो कुछ ज़्यादा ही है अपने पास। इसके अलावा हमने इसका GMP देखा है, GMP अभी हमारे पास 76 समथिंग दिखा रहा है, पर मैं जो ये, ये क्या है, एक SME IPO है। SME IPO बहुत ही ज़्यादा रिस्की होते हैं, तो उनमें SME IPO में तभी अप्लाई करने का, पहली बात तो कभी भी SME IPO में फर्स्ट डे पे अप्लाई ना करें क्योंकि इसके GMP में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से इंक्रीज़ होता है या फिर तेज़ी से डिक्रीज़ होता है। तो जैसे कि इसका अभी 76 पॉइंट, अ, चल रहा है, तो जैसे अगर लास्ट डे तक हम इस IPO के बारे में वेट करेंगे कि हो सकता है कि इसका जो GMP वो 100% के पार चल जाए, तो इन IPO में तभी हम अप्लाई करना चाहिए फर्स्ट डे पे जब इसका GMP 100% के पार हो। अभी फ़िलहाल इसका 76% ही चल रहा है, तो मैं इसका फर्स्ट डे पे अप्लाई करने का सजेशन नहीं दूंगी, हम लास्ट डे तक वेट करेंगे। लास्ट डे, अ, ला-, अ, लास्ट डे पर मैं एक आपको अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी, जैसे कि 29 तारीख को ये खत्म होगा तो 28 तारीख को मैं आपको इसकी एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें हम अपडेटेड GMP के Subscription Status की बात करेंगे। फिर हम फाइनल डिसीजन ले लेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना है या नहीं। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप उन वीडियो से अपडेटेड रह सके। तो उस वीडियो में हम फाइनल डिसीजन लेंगे। अभी के लिए फिलहाल मैं इस IPO को होल्ड करूँगी। वैसे तो इस IPO में कोई बुराई नहीं है, फिर भी मैं इसका लास्ट डे तक इंतजार करूँगी क्योंकि इसका अभी फिलहाल फर्स्ट डे पे GMP 100% से ऊपर नहीं है। तो मैं इसका लास्ट डे तक वेट करूँगी कि हाँ 100% से ऊपर चल जाए। अगर 90% भी आता है तो भी मैं इसमें IPO में अप्लाई करने का सोचूंगी। तो लास्ट जब हम 28 तारीख को इसके बारे में फाइनल डिसीजन की बात करेंगे तो उसमें हम डिसीजन लेंगे कि क्या हमें इसमें फाइनली अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें ताकि आप उन वीडियो से अपडेटेड रह सकें। त-, चलिए आज की वीडियो में यहीं पर समाप्त करती हूँ। Thank you so much for watching my video.